ओपी चौधरी को आखिरकार साइक कैबिनेट में जगा मिल गई है उन्होंने इस बार राइगर से चनाब जीता ओपी चौधरी के शरपत ग्रहन समहारों में उनकी पतनी डॉक्टर अदिती पतेल भी शामिल हुई इस दोरान वे बेहत खुश नजर आई जब उनसे पूचा गया कि ओपी की सफरता में उनका कितना हाथ है तो अदिदी ने कहा कि इसमें उनका कोई योगदान नहीं है सुनिए उन्होंने चटीजगर तक से खास बातशीत में क्या कुछ कहा कि मेरा मेरा को योगदान नहीं रहा है और गिफ फूल क्रेडिट तो हिम उनकी फैसलों पे मैंने कोई असरमती नहीं जाहिर की है शती तक में आपका स्वागात में हूँ आपके साथ आजे सोनी जैसा कि आज मंत्री पत्की सपत गरहर जो समारा था वो कमप्लीट हो गया है ओपी चौधरी मंत्री बनके हैं उनकी ध्रम पति हमारे साथ है बहुत बहुत बदाई है कि अच्छा लग रहा है कि बाकि इसे भी विख पत्रशा में पत्नियों का बड़ा योगदान रहता है आपका किना और मेरा मेरा को योगदान नहीं रहा है मेरा यह योगदान रहा है कि मैंने उनकों कुछ इंटरफेरंस नहीं करी है बाकि उनकी यह खुद की बहुत यूनीक जर्नी है फ्रम ब्यूरोक्राइट टूर यांग डानमिक पॉलिटेशन और गिफूल क्रेडिट तो हिम फैसलों को लेकर किस तरह से आप सहमत रहती है ने वहीं थे लिए रहे हैं आप इतना विविएस लग रही है यार कैसा फील हो रहा है मुझे लग रहा है क्योंकि आपको विदायक लोग मिल नहीं रहे हैं तो आप सेकेंटरी एक्टर्स को ढूंड रहें तो मैं जादा खुछ नहीं हूं से अपर जो में लीडरों उसमें के सहीओ क उनकी भी है मेरी भी तो चीजे हार हो जीत हो आज मंत्री बने है वो भी खुशी की बात है लेकिन ऐसा नहीं है कि बस अब यही है लाइफ एंड ना चुछ जी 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 ती मैं मिसेज ओपी मैडम जी जिनों ने कहा कि यह जो भी है उनके अपनी बदॉलत है और उनका जो जो भ ओ बात और उनकी कि ओम इनकी बात है प्गशीक जी एच ऐस सथाओव का जड़त जी मैं मностью पा बात चाहँ जीजे खवह जा है और उनका रवài जी तीस्स referred